नमस्कार वनकम चलिए आज कोई ज्यान निया आपको एक छोटी सी कहानी सुनाते है देखिए आप इन डॉट्स को हेल्थ और फिटनेस से कैसे कनेक्ट कर पाते हो तो पुराने जमाने की बात है एक व्यापारी हुआ करते थे जो रिगिस्तान से सफर करते थे यहां से वहां व्यापार के सिलसिले में उन्हें बड़ी शिकायत करने की आदत थी हर चीज में शिकायत किया करते थे बड़े प्यासे थे रिगिस्तान से गुजरते वक्त उन्होंने उपर देखके कहा कि अगर यहां मुझे पानी मिल जाए तो मैं सब जगे हर्याली कर दूंगा और मैं इस में से थोड़ी देर बद जब उन्होंने नीचे देखा तो उन्ये बाल्टी दिखा दी रसी भी लगई उपर देखा ब Alfaro देखके कहा अच्छा लेगल आव एस पानी को मैं लेकर कैसे जाओं गा जब उन्होंने कहा लेकर कैसे जाओं गा पीछे मुणके देखा तो उंट दिखाए दिया। वियापारी डर गया। सोचने लगा कौन और मुझे सुन रहा है। कहीं मुझे सच में यहां रहे कि हर्याली ना मं बनानी पड़े। और उस उंट को देखते ही वयापारी तेजी से दौड़ने लग गया। अब हम जो है हम सभी उस व्यापारी की तरह है पहले हम सोचते है केहते हैं कि काश मेरा पांच किलो कम हो जाए काश मेरा दस किलो कम हो जाए तो मैं बड़ी अच्छी सी सारी fitness की routine फॉलो करूंगा या करूंगी मैं बहुत हल दीखाऊंगा लेकिन हम ये सोचने की या ये करने की कोशिश नहीं करते वहाँ तक पहुंचने के लिए हमें जो करना है उस कोशिश को हम नजर अंदाज कर देते है तो शिकायते, गिले, शिक्वे इन से बाहर निकल के देखने की कोशिश कीजिए कि आप अपने लिए क्या कर सकते हो कही से भी शुरुआत कीजिए अगर आप दिन बर बैठे रहते हो तो दिन बर में 3000-4000 स्टेप्स चलना सीखिए अगर आप लगातार बाहर से खाते हो तो कम से कम दिन का एक मील जो है उसको फ्रेश घर पे खुद बना के खाने की कोशिश करो अगर आपकी सारी आदते ठीक हैं फिर भी अगर आपको लग रहा है कि कुछ सही नहीं है दूढने की कोशिश करो कि किस जगा पे आप सुधार ला सकते हो विकॉस दिर इस ओल्वेज रूम पॉर इंप्रूव्मेंट उस व्यापारी की तरह मत बनिये जो लगातार शिकायत करता है और सब मिलने पर भी हरियाली ना बना पाए हमें अपने लिए खुद कुआ ढूनना है खुद बांटी ढूननी है खुद उस पानी को लेकर भी जाना और अपनी हरियाली खुद बनानी भी है उपरवाला हमें सब कुछ देता है बस बात यही है कि हम देख, समझ और उस चीज को सही तरीके से प्योग में लान नहीं सकते तो हेल्थ और फिटनेस में वैसा ही है सारी चीज़े आपके इर्दगिर्द है जरूरी आप जिम जाओ, जरूरी नहीं है आप किसी ट्रेनर के पास ही कलास लगाओ आप घर से शुरू कर सकते हो, बॉड़ी बेट एक्सराइज से शुरू कर सकते हो आप घर का ही ताजा खाना खा के भी स्वस्त रह सकते हो लेकिन कही न कही आपको शुरुआत करनी होगी लगातार कोशिश करनी होगी हर्याली तभी बन पाएगी आशा करती हूँ कि मेरा संदेश आप तक पहुंच गया है नमो नारायना